हाय एवरीवन, आज के सेशन में आप सभी का स्वागत है। Welcome to SVAROOP ACADEMY. आज के इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट पर चर्चा करेंगे जो कि संबंधित है झारखंड में शिक्षक नियुक्ति से संबंधित। अब देखिएगा तो अभी लंबे समय से झारखंड में विभिन्न स्तरों पर टीजीटी लेवल पर, पीजीटी लेवल पर, 1 टू 5, 6 टू 8 लेवल पर शिक्षकों की नियुक्ति की जा रही है और उसके लिए एग्जाम की कुछ प्रक्रिया चल रही है। कुछ के रिजल्ट वगैरह भी आ चुके हैं, ज्वाइनिंग लेटर भी मिल चुका है और कुछ के वैकेंसी आना बाकी है। जैसे कि अभी JTET हो गया, नाइन टेंथ हो गया, उसके वैकेंसी आना बाकी है। इसी बीच एक बहुत बड़ा अपडेट आ रहा है कि झारखंड में 12,000 शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। बहुत सारे छात्र इसमें कंफ्यूज हैं कि सर कि ये किस स्तर पर नियुक्ति होगी, इसके नियुक्ति की प्रक्रिया क्या होगी, क्या ये जो 12,000 शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी क्या इसमें कोई परीक्षा होगा या नहीं होगा, और सबसे इंपॉर्टेंट इसमें जो नियुक्ति होगी इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या होगा, कौन-कौन छात्र इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो हर वह चीज़ बात करेंगे जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है आज के इस वीडियो में। तो चलिए हम लोग वीडियो को प्रारंभ करते हैं। और जो भी छात्र आने वाले हैं JTET, चूंकि आपको पता होगा कि इसी मंथ जो है JTET आने वाला है, तो जो छात्र अभी तक क्लासेस ज्वाइन नहीं किए हैं जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए। जैसा कि हमने आपको बताया था ये ऑफर कुछ ही दिन बचा हुआ है, मात्र अभी 2 से 3 दिन आपका ये ऑफर बचा हुआ है और इसमें आपको 50% डिस्काउंट मिल रहा है 1 टू 5 के लिए और 6 टू 8 के लिए। मात्र आपका मिनिमम फीस पर आप यहाँ पर देख सकते हैं 2000 के लिए 1 टू 5 और 6 टू 8 के लिए मात्र 4000 में आपको सारी चीज़ें आपको उपलब्ध होगी। लाइव क्लास, NOTES, टेस्ट, सारी चीज़ें आपको उपलब्ध होगी। और ये सिर्फ जो है आपका जो ऑफर होगा फर्स्ट 200 छात्रों के लिए ही ऑफर होगा। तो जो छात्र अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए। और इसमें आपको जो भी क्लासेस मिलेंगे हमारे ऐप पर, Svaroop Learning App पर ज्वाइन करने के लिए इस नंबर पर कांटेक्ट कर लीजिए या फिर जो हमारा ऐप है उसके माध्यम से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा टीजीटी, झारखंड टीजीटी के लिए नाइन टेंथ के लिए वैकेंसी जल्द से जल्द आने वाली है, इसमें भी ऑफर चल रहा है 1200 डिस्काउंट। अभी सिर्फ पेपर 2 के लिए लेते हैं तो फोर हंड्रेड, 4800 और दोनों पेपर के लिए 6300 में आपका संपूर्ण आपकी तैयारी हो जाएगी। जो छात्र अभी तक ज्वाइन नहीं किए जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए। अभी इसमें जो नया बैच जो है आपका जो प्रारंभ हुआ है जनरल पेपर के लिए, कॉमर्स के लिए, इकोनॉमिक्स के लिए, केमिस्ट्री बायो के लिए और साथ ही हिस्ट्री एंड सिविक्स के लिए जो है प्रारंभ बैच हुआ है। इसके अलावा मैथ, फिजिक्स और हिंदी के लिए भी जो है आपका बैच जो है कल से जो है प्रारंभ हो रहे हैं, होने वाले हैं। तो जो छात्र अभी तक ज्वाइन नहीं किए जल्द से जल्द ज्वाइन कर लिए, जिससे कि आपकी एग्जाम से पहले तैयारी अच्छे से हो पाएगी। अब चलिए आते हैं जो 12,000 जो वैकेंसी आने वाली है वो किससे संबंधित है। आपको बताते हैं झारखंड में जो स्कूलों में नियुक्ति होती है, जो टीचर्स की अपॉइंटमेंट होता है झारखंड में, तो आपको बताते हैं यहाँ पर 4 स्तर पर, 1 टू 5 लेवल पर, सिक्स टू एट लेवल पर, नाइन टेंथ और जो होता है आपका इलेवन ट्वेल्थ के लिए। देखिएगा तो जो परमानेंट नियुक्ति होती है वो आपका या तो वो एग्ज़ाम जो है आपका सबसे पहले तो JTET एग्ज़ाम होता है वन टू फाइव और सिक्स टू एट के लिए, जैसा कि अभी इसके लिए वैकेंसी आने वाली है जो कि जैक के द्वारा जारी किया जाता है। पहले इसमें नियुक्ति जो होती थी, जैक जो एग्ज़ाम लेता था उसके बाद सीधे जो सरकार पोस्ट निकालती थी और उनको नियुक्ति दिया दिया जाता था। लेकिन अब चूंकि जो JTET पास है उनको भी अब जेएसएससी के द्वारा जो संचालित एग्जाम में सहायक आचार्य वो भी एग्जाम देना पड़ेगा, तब जाकर उनको नियुक्ति मिलेगा जो भी चल रहा है। उसके अलावा जो परमानेंट नियुक्ति के लिए नाइन टेंथ के लिए जेएसएससी एग्जाम लेता है, इलेवन ट्वेल्थ के लिए भी जेएसएससी एग्जाम लेता है, जिसको हम लोग यहाँ पर पीजीटी बोलते हैं और टीजीटी यहाँ पर नाइन टेंथ के लिए बोला जाता है। अब जो ये बारह हजार नियुक्ति क्या इससे संबंधित है? तो बिल्कुल ये इससे संबंधित नहीं है, ये परमानेंट नियुक्ति नहीं है। ये जो है घंटी आधारित जो है शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। जैसा कि आप कॉलेज वगैरह यूनिवर्सिटीज़ वगैरह में देखते होंगे, वहाँ पर नियुक्ति की जाती है जो गेस्ट फैकल्टी होते हैं। अभी नीड बेस्ड जो है असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति की जा रही है, फैकल्टी की नियुक्ति की जा रही है। उसी तरह झारखंड सरकार ने तय किया है कि झारखंड के प्राथमिक विद्यालयों में, झारखंड के प्राथमिक विद्यालयों में घंटी आधारित शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। और ये जो नियुक्ति होगी प्राथमिक स्कूलों में जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा में, जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा में। क्लियर है? अभी कुछ कुछ दिन पहले जो जिले स्तर पर नियुक्ति की जा रही थी पारा टीचर्स की, उसी के जैसा ये नियुक्ति होगा। ये थोड़ा अलग इसलिए है क्योंकि झारखंड में अभी तक क्षेत्रीय और जनजातीय भाषा के लिए शिक्षकों की नियुक्ति नहीं की गई है। अब ये पहली बार होगा झारखंड में कि शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। अब सवाल उठता है कि कौन-कौन से क्षेत्रीय और जनजातीय भाषा में नियुक्ति होगी। ध्यान रखिए ये भाषा से संबंधित होगा नियुक्ति। इसमें जो नियुक्ति की जाएगी विद्यालयों में संथाली भाषा, हो भाषा, खड़िया भाषा, कुड़ुक, मुंडारी, माल्टो, बिरहोरी, भूमिज, असुर, बांग्ला, उड़िया, पंचपरगिया, खोटा, कुरमाली, नागपुरी, इन सभी भाषाओं में जो है नियुक्ति की जाएगी। अगर इनमें से कोई आपका भाषा अपना रहा है तो आप वहां पर शिक्षक के रूप में योगदान दे सकते हैं। अब सवाल उठता है कि ये जो नियुक्ति होगी किस तरह से होगी, इसकी प्रक्रिया क्या होगी। तो इसकी प्रक्रिया को एक बार समझते हैं, इसका प्रोसेस जो है वो क्या होगा। तो देखिए ये जो नियुक्ति होगी तो ये इसमें तो कोई एग्जाम नहीं होगा। जैसे कि इसमें यूनिवर्सिटीज़ वगैरह अपॉइंटमेंट जैसा करते थे उनके लिए जो यूनिवर्सिटी के वेबसाइट या कॉलेज के वेबसाइट होता है उस पर नियुक्ति आती है, और जो छात्र एलिजिबल है, जैसे कि जो छात्र पीजी किया हुआ है, नेट क्वालिफाइड है या फिर पीएचडी किया हुआ है, वो फॉर्म भर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो उसी तरह जिला स्तरीय इसमें प्रोसेस होगा। झारखंड के चौबीस जिले हैं, तो हर एक जिले में ये नियुक्ति की जाएगी। जिला में एक कमेटी गठित होगा, जैसे कि ये पहले भी आया था तो मॉडल स्कूल वाला आपको याद होगा, नियुक्ति नहीं हो पाया था। अब ये भी न्यूज़ में आया है, साक्षरता जो स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने ये सारे प्रोसेस को कंप्लीट कर दिया है। अब ये कैबिनेट में जाएगा, कैबिनेट में मंजूरी मिलते ही जिले स्तर पर इसकी नियुक्ति होने लगेगी। पिछले बार ये सारी प्रक्रिया हो गया था मॉडल स्कूल के लिए, लेकिन नियुक्ति नहीं हुई थी। इस बार देखा जा रहा है कि लेकिन ये ज़्यादा चांसेस है कि इसकी नियुक्ति होगी, क्योंकि इसमें क्षेत्रीय और जनजातीय भाषा और इसको लेकर बहुत पहले से बातें चल रही थी कि अभी तक झारखंड में इस तरह की नियुक्ति नहीं हुई है, तो इसके लिए जल्द से जल्द जो है नियुक्ति की जाएगी। तो ज़्यादा चांसेस है कि आपका नियुक्ति होकर रहेगा। अगर हम बात करें तो जैसा कि हमने बताया कि झारखंड के ये 24 जिलों में नियुक्ति होगी और ये जिला स्तरीय जो डिस्ट्रिक्ट का जो वेबसाइट होता है, ऑफिशियल जो वेबसाइट होगा, वहीं पर आपको ये एडवर्टाइजमेंट जारी होगा। जैसे कि कस्तूरबा गांधी वगैरह विद्यालय के लिए या फिर जो मॉडल स्कूल वगैरह के लिए जो नियुक्ति हो रही थी, अभी पारा टीचर्स के लिए नियुक्ति हो रही थी, उसी के जैसा ये जिला स्तरीय नियुक्ति होगा। तो आपको एडवर्टाइजमेंट कहाँ मिलेगा, नोटिस कहाँ मिलेगा कि आपको कैसे अप्लाई करना है, तो हर एक जिले की वेबसाइट में, जिस जिला में आपको अप्लाई करना है हर एक जिले की वेबसाइट पर आप जाइएगा, वहाँ पर आपको मिलेगा। नियुक्ति कैसे होगा, अब ये नोटिस आ गया, मान लीजिए किसी का नोटिस आता है, तो नोटिस आने के बाद आपको उसका एक, एक स्पेसिफिक डेट होगा, उसके विदिन आपको फॉर्म भरना होगा। फॉर्म में आपके पास या तो अब वो वेबसाइट पर डिपेंड करेगा जिले पर कि आपको ऑनलाइन भरना ही ऑफलाइन, जो प्रक्रिया बताई गई होगी उसके अनुसार आपको भरना होगा। अब ये फॉर्म भरने के बाद जो है आपको एक डेट दिया जाएगा, उसमें आपका सीधे जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। इसमें कोई इंटरव्यू या एग्जाम वगैरह नहीं होगा, सीधे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। अगर आप एलिजिबल कैंडिडेट होंगे तो आपकी नियुक्ति की जाएगी। आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद फिर आपका एक लिस्ट आएगा, लिस्ट में अगर आपका नाम है तो आप नियुक्त हो चुके हैं। अब एलिजिबिलिटी इसकी क्या चाहिए, तो इसके लिए अलग अलग एलिजिबिलिटी है। ये प्राथमिक विद्यालयों में नियुक्ति की जा रही है, तो इसमें आपका मैट्रिक का, इंटर में जो आपका जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा में जो प्राप्तांक है उसके आधार पर नियुक्ति की जाएगी। क्लियर है? जो आपका स्नातक में अगर आप जिसकी ये तो प्राथमिक विद्यालयों में है तो इंटर स्तरीय पर ही नियुक्ति होगी, आपका ग्रेजुएट लेवल पर ही नियुक्ति होगा प्राथमिक विद्यालयों में है तो। लेकिन अगर आपके पास ज़्यादा क्वालिफिकेशन है तो उसको प्राथमिकता दी जाएगी और उसके अंक आपको मिलेंगे। जैसे होता है नहीं, जैसे कि मान लीजिए आपका कोई प्रोफेसर बनने वाला, असिस्टेंट प्रोफेसर, उसमें आपके पीजी में कितना मार्क्स है, अगर आप नेट क्वालिफाइड है तो उसके अंक जोड़े जाते हैं, पाँच अंक या दस अंक दिया जाएगा। पीएचडी कर लिए तो बीस अंक आपको दिया जाएगा। तो इसी तरह यहाँ पर भी ये चीज़ें हैं मैट्रिक के लिए। जैसे कि यहाँ पर निर्धारित किया गया है कि मैट्रिक और स्नातक के लिए बीस बीस अंक आपको दिए जाएंगे। इसके अलावा इंटर के लिए तीस अंक, इंटर में अगर जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा, स्नातकोत्तर और आपको प्राथमिक शिक्षण प्रशिक्षण जो परीक्षा है अगर उसमें आप हैं तो उसके लिए दस दस अंक जो है निर्धारित किया गया है। तो मतलब कि वेटेज दिया जाएगा मैट्रिक में आपके मार्क्स के ऊपर, इंटर में कितना आपका मार्क्स है तो उसके आधार पर आपको पॉइंट मिलेंगे, और ओवरऑल पॉइंट जोड़ने के बाद जिसका हाई स्कोर रहेगा उनको नियुक्ति में प्राथमिकता दी जाएगी। इस आधार पर नियुक्ति यहाँ पर की जा रही है। अगर आपके पास हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है, किसी ने स्नातक भी किया हुआ है, स्नातकोत्तर मतलब पीजी वगैरह किए हुए हैं, तो उनको भी प्राथमिकता, क्योंकि पॉइंट वहां से बढ़ जाएगा। अगर 10 पॉइंट, अगर पीजी किया हुआ है किसका तो उसका 10 पॉइंट बढ़ जाएगा, तो पीजी किया हुआ नहीं है तो उसका 10 पॉइंट घट जाएगा। तो प्राथमिकता जिसका पॉइंट ज़्यादा रहेगा उनको प्राथमिकता मिलेगी। अब बोलिए सर पॉइंट कैसे बढ़ेगा, तो जब आपके पास जो डिग्री है उसके आधार पर पॉइंट आपका बढ़ेगा। क्लियर है? एक चीज़ और यहाँ पर है कि इंटर में आपका कम से कम 45% होना चाहिए। क्लियर है? क्वालिफिकेशन तो हमने बता दिया, मैट्रिक, इंटर, मतलब कि मतलब कि ये आपका ये प्राथमिक विद्यालय के लिए है तो आप लोग डीएलएड वगैरह जो कोर्स किए हुए हैं, प्राथमिक जो प्रशिक्षण परीक्षा है अगर वो पास किए हुए हैं तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। इसमें इंटर का प्राथमिकता दी गई है क्योंकि प्राथमिक विद्यालय पर है, तो इंटर में आपका कम से कम 45% होना चाहिए। अब ये देखिएगा, ये न्यूज़पेपर में आया हुआ है कि 45% होना चाहिए। कुछ छात्र, चूंकि ये कल ही आया था न्यूज़पेपर में, तो कुछ छात्र पूछ रहे हैं जो क्लास कर भी रहे हैं और अन्य छात्र भी कि सर कि मेरा 45% से कम है तो क्या हम नियुक्त नहीं हो सकते हैं? मान लीजिए हम कोई रिजर्व कैटेगरी में है, ओबीसी है मेरा या एसटी एससी है, तो झारखंड में ये नियम है कि अगर आप रिजर्व कैटेगरी के हैं तो वहाँ पर आपको 5% का बेनिफिट मिलता है। ये हर एग्जाम में हुआ, सहायक आचार्य में प्रारंभ में ये नहीं दिया गया था 5% का रिजर्वेशन, बाद में जोड़ना पड़ा। पीजीटी में भी नहीं दिया गया था, लेकिन पीजीटी में भी नहीं दिया गया था बाद में, लेकिन जोड़ना पड़ा। JTET में भी नहीं दिया गया था, लेकिन नई नियमावली बनी उसमें 5% को रिजर्व में दिया गया। तो इसमें भी ज़्यादा चांस है कि 5% का रिजर्वेशन दिया जाएगा जो रिजर्व कैटेगरी के हैं। फाइनली हर एक जिले का जो नोटिस आएगा उसके आधार पर पता चलेगा कि क्या किया जाएगा। क्लियर है? अब इसमें एज लिमिट क्या होगा, कौन एज लिमिट क्या होगा इसका? तो एज लिमिट इसका जो रखा गया है मिनिमम 21 ईयर्स है, और अगर हम मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम इसका 45 ईयर्स है शायद, हाँ 45 ईयर्स। कम से कम आपका एज जो है 21 वर्ष होना चाहिए और 45 मैक्सिमम जो है 45 वर्ष, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। क्लियर है? तो ये सारे चीज़ें थी जो हमने आपको यहाँ पर बता दिया है। तो आपको क्या करना है, जिसके इसके लिए जैसे ही आपका कैबिनेट में पास हो जाता है, कुछ जिले का जारी होना प्रारंभ होता है, हम उसको डिस्कस भी करते जाएंगे आपको, जिससे कि आपको इन्फॉर्मेशन मिलते रहे, आप उसमें अप्लाई कर सकें। अब इसमें बोलिएगा सर कि इसमें पेमेंट कितना मिलेगा, सैलरी क्या होगा?
तो सैलरी के लिए यहाँ पर कुछ अभी नहीं दिया गया है कि आखिर उसको घंटे आधारित उन पर नियुक्ति की जा रही है तो आखिर उनको पेमेंट कितना किया जाएगा, इसके बारे में इस न्यूज़पेपर में नहीं दिया गया है। क्योंकि अभी इसके लिए प्रोसेस चल ही रहा है, कैबिनेट में अब मंजूरी मिलेगा उसके बाद पता चलेगा कि इनका लिए जो घंटे आधारित इनकी नियुक्ति है तो उनको पर आवर के हिसाब से कितना, पर आवर के हिसाब से ही इसमें पेमेंट होता है। जैसे कि कॉलेज या यूनिवर्सिटी में 500 से 600 पेमेंट पर आवर के हिसाब से मिलता है। अभी तो उनको बढ़ा दिया गया है। अभी देखिएगा तो यूनिवर्सिटीज़ वगैरह में जो नीट बेस्ड है उनको संता पहले छत्तीस हज़ार जो पाँच सौ के लगभग मिलता था, अभी देखिएगा तो उनको संतावन हज़ार साठ हज़ार के लगभग मतलब मिलता है। तो इसमें भी आपका उतना तो नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ उसके हिसाब से ही पर आवर के हिसाब से आपको उससे कम लेकिन अच्छे वेतन इसमें भी मिलेंगे। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है इससे संबंधित हमने डिस्कस किया। अब जैसे कि शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी उसके लिए भी नियमावली इसमें शिक्षा विभाग ने बनाया है। जैसे कि इसमें नियम ये बनाया गया है कि जहां कक्षा एक से पाँच में प्रति कक्षा न्यूनतम दस विद्यार्थी उस भाषा को बोलने वाले होंगे। मतलब कि मान लीजिए एक स्कूल है और एक मान लीजिए उसमें किसी हम क्लास की बात करते हैं क्लास वन की, उसमें अगर कम से कम दस विद्यार्थी बांग्ला के बोलने वाले हैं तो बांग्ला के शिक्षक की नियुक्ति की जाएगी। कम से कम दस हर एक क्लास में होने चाहिए उस भाषा को बोलने वाले विद्यार्थी। अगर कोई नागपुरी नागपुरी एक कोई क्लास है, क्लास फाइव है, क्लास फाइव में दस विद्यार्थी कम से कम ऐसे हैं, मतलब बारह विद्यार्थी हैं जो नागपुरी बोलते हैं, तो नागपुरी भाषा के शिक्षक की नियुक्ति की जाएगी, तो इस आधार पर तय किया जाएगा। ये थोड़ा जांचना बहुत बड़ा मुश्किल है क्योंकि हर एक इसमें में सर्वे करना, लेकिन ये सर्वे हो चुका है कि जिला में जिला शिक्षा विभाग को भेजी शिक्षकों की आवश्यकता की सर्वे रिपोर्ट, ये रिपोर्ट आ चुका है। तो मतलब कि किस तरह से नियुक्ति होगी, तो कंडीशन रखा गया कि कम से कम किसी भी स्कूल में उस क्लास में कम से कम दस छात्र उस भाषा को बोलते हों, तब उस उस भाषा के शिक्षक की नियुक्ति उस स्कूल में या उस क्लास में की जाएगी। ये नियम बनाया गया है। क्लियर है? एक और यहाँ पर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दिया गया, इसके लिए हम अलग से वीडियो बनाएंगे। ये पीएचडी से संबंधित है कि जो है कि झारखंड सरकार जो है मुख्यमंत्री फेलोशिप स्कीम जो है स्टार्ट की जा रही है, जिसमें कि एक हज़ार जो मेधावी छात्र होंगे अगर वो पीएचडी करते हैं तो उनको पच्चीस हज़ार हर महीने दिया जाएगा। जैसे पीएचडी कौन करता है, जो नेट जेआरएफ वगैरह क्वालिफाई या पीएचडी के इंटरेस्ट भी आजकल यूनिवर्सिटीज़ ले रही है वो, या फिर जेट क्वालिफाइड है। झारखंड में अगर जेट क्वालिफाई है उनके लिए बाईस हज़ार पाँच सौ रखा गया है। अगर आप जेट क्वालिफाइड है, झारखंड में भी अब जेट होने वाला है कुछ दिनों में, अभी कुछ पेंडिंग पड़ा हुआ है, देखिए उसका क्लियरेंस कब मिलता है एनटीए के द्वारा। एनटीए ने तो शुरू में मना कर दिया है अभी, लेकिन जल्दी उसका परमिशन मिलेगा और झारखंड में भी जेपीएससी के द्वारा जेट का आयोजन कराया जाएगा, लेकिन अभी तक परमिशन नहीं मिला है। अभी जेट में चूँकि एनटीए में अभी बहुत बड़ा धांधली वगैरह चल रहा है, नीट का उस पर आरोप लगा है, यूजीसी नेट का भी एग्जाम को कैंसिल हो गया लीक की वजह से, तो अभी बहुत सारे काम अपने ऊपर ओवरलोड लेना नहीं चाहता है। बहुत सारे छात्र ये अफवाह उड़ा दिए हैं कि नहीं सर कि अब झारखंड में जेट होगा ही नहीं। जेट होगा, अभी एनटीए झारखंड में जेट आयोजन करने पर ध्यान नहीं दे पा रहा है क्योंकि उसके पास काम का प्रेशर है, उस पर बहुत सारे आरोप लग रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट से लेकर बहुत सारे कोर्ट पर उसकी सुनवाई चल रही है, इस वजह से उसको डिले किया हुआ है। अदरवाइज ऐसा नहीं कि यहाँ पर होगा ही नहीं एग्जाम, होगा लेकिन लेट से होगा। अब देखिए इसमें कब तक इसका मंजूरी मिलती है और कब इसका जेपीएससी आयोजन करता है, जल्दी ही उसका नोटिस आएगा तो हम आपको अपडेट करेंगे। तो ये सारे अपडेट थे जो हमने आपको यहाँ पर सारा चीज़ डिस्कस कर दिया है। फिर भी अगर किन्हीं को कोई डाउट होगा तो कमेंट करके पूछिएगा। इसके रिगार्डिंग हर एक ज़िले में अगर जैसे ही इसका एडवर्टाइजमेंट या नोटिस आता है हम आपके साथ वो चर्चा करेंगे, जरूर छात्र वो भर दीजिएगा। अब बोलिएगा सर कि नहीं हम सर JTET की तैयारी कर रहे हैं, टीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, तो क्या हमें ये घंटी आधारित के लिए भरना चाहिए, यस या नो? तो बिल्कुल भरना चाहिए। झारखंड में देखिएगा तो कब कौन वैकेंसी आएगा पता नहीं है। अभी तो एक तो विधानसभा चुनाव है, अभी तो नया वैकेंसी आने की बहुत कम प्रोबेबिलिटी है, लेकिन आने की चांसेस है। लेकिन JTET अगर मान लीजिए होता है तो उसमें भी तो आपको सर्टिफिकेट ही मिलेगा, उसमें तो डायरेक्ट जॉब तो नहीं मिल जाएगा। उसके बाद फिर सहायक आचार्य का एग्जाम होगा तब ना वैकेंसी, मतलब कि अपॉइंटमेंट होगा परमानेंट। इसलिए जो मिलेगा कम से कम उसमें तो आपको बीस पच्चीस हज़ार जो जो भी मिलेगा वो कम से कम अपना हाथ में तो आएगा। क्लियर है? पीजीटी आएगा तो टीजीटी आने में भी अभी टाइम, मतलब कि आ जाता है तो एग्जाम होने में भी टाइम, रिजल्ट होने में भी टाइम लगता है। इसीलिए इस तरह की अगर वैकेंसी आती है तो आप इसमें अप्लाई ज़रूर कीजिएगा अगर आपका वो विषय रहा है तो। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है हमने आपको सारी चीज़ चर्चा कर दिया है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और लास्ट में इम्पोर्टेंट जो आपके साथ चर्चा प्रारंभ में ही हमने किया था क्लासेस के रिगार्डिंग, जो छात्र अभी तक पेड बैच ज्वाइन नहीं किए हैं जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए। ये पेड बैच जो होता है आपको पूरा का पूरा ऑफलाइन के जैसा आपको उपलब्ध होता है। ऑफलाइन में तो आपका टाइम कंज्यूमिंग होता है, बहुत सारे यहाँ से आइए वहाँ से जाइए, ऑटो पकड़िए, तो बहुत सारी चीज़ें होती है। और अभी जॉब वगैरह की वजह से हम जो है ऑफलाइन, बहुत सारे छात्र ऑफलाइन क्लासेस करने के लिए तैयार रहते हैं लेकिन नहीं ले पाते हैं क्योंकि इतने सारे बैचेस ऑनलाइन हैं, फिर जॉब वगैरह तो मुश्किल होता है। इसलिए हम ये सारे फैसिलिटी आपको यहाँ पर ऑनलाइन ही दे रहे हैं जो सेम टू सेम ऑफलाइन के जैसा ही होता है। इसमें लाइव हो गया, रिकॉर्डिंग हो गया। अभी देखिएगा तो पीजीटी में हमारे यहाँ से करीब अलग अलग विषयों में करीब आपका 300 से ज़्यादा जो है सिलेक्शन हुआ है, जो कि अच्छे खासा में सिलेक्शन हुआ है। कॉमर्स का हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा सिलेक्शन हुआ है, इकोनॉमिक्स का, मैथ्स का आपका, फिर आपका हिस्ट्री का, तो अच्छे खासे सिलेक्शन हुए हैं। तो आप ज़रूर ज्वाइन कीजिए जिससे कि आपको भी सफलता यहाँ पर मिल सके। इसमें आपको NOTES दिए जाते हैं, टेस्ट दिए जाते हैं, एमसीक्यू सेशन वगैरह सारे चीज़ें हैं। और ये JTET ओरिएंटेड बैच है और ये सिर्फ आपका ऐसा नहीं कि हम मिक्स करके सीटेट भी पढ़ा रहे हैं तो यूपी वाले भी पढ़ा रहे हैं। बहुत सारे संस्थान हम लोग देख रहे हैं कि झारखंड में बहुत सारे स्टूडेंट को बहला फुसला कर या फिर बहुत सारी चीज़ों को लेकर नहीं हमारे यहाँ ऐसा हो रहा है तो ऐसा हो रहा है। बिल्कुल आप हमारे अपने यहाँ हैं, आप अच्छे से उसकी तैयारी करा रहे हैं। झारखंड का थोड़ा अलग पैटर्न है, यूपी का अलग है, बिहार का अलग पैटर्न है, उस उसमें न फंसिए।
अगर आप फंस जाते हैं तो फिर आपको पता चलेगा कि ना आप उधर के नहीं रहे इधर के। झारखंड में तो एक वैकेंसी आती नहीं है जल्दी, आप एक हज़ार या पाँच सौ में बहुत सारे देखते हैं कि तैयारी करवा देते हैं बारह सौ रुपये में। आप समझ सकते हैं इतने सारे पढ़ने हैं। अब यूपी वाले में आपको पढ़ाने लगेंगे, बोल देंगे कि नहीं आपको तो वही पढ़ना है। पढ़ना वही चीज़ है लेकिन उसका अपना पैटर्न है, सिलेबस स्पेसिफिक आयोग आयोग क्यों देता है? आपको बोल देगा नहीं हिस्ट्री पढ़ लीजिए, लेकिन सिलेबस तो जारी करता है, क्यों करता है? इसका कारण है अपना, इसका अपना एक फॉर्मेट भी होता है, प्रश्न का लेवल भी होता है। आप सबको एक ही साथ जोड़ दीजिएगा भेड़िया धसान के जैसा, तो रिजल्ट कहाँ से होगा? सहायक आचार्य में अभी यही हो रहा है, बहुत सारे संस्थान सब करवा रहे हैं, इधर वो करवा रहे हैं, वो करवा रहे हैं, यूपी वाले करवा रहे हैं, राजस्थान वाले, झारखंड में भी, तो बहुत सारे, लेकिन पता चल रहा है कि नहीं उसका तो उपयोग ही नहीं हो पा रहा है, जो सिलेबस में वो भी नहीं पढ़ पा रहे हैं। तो ये चीज़ें आपके साथ ना हो, समय व्यर्थ न जाए। पैसा ये एक हज़ार या बारह सौ रुपया मायने नहीं रखता कि वो तैयारी करवा दे रहे हैं, सर आप चार हज़ार ले रहे हैं, ये चीज़ें अपनी जगह पर है, पैसा आ सकता है, कमा लेंगे तो, लेकिन अगर समय चला जाएगा, एग्जाम चला जाएगा, फिर दूसरा एग्जाम कब आएगा? अभी देखिए जो पीजीटी में फंस गए कहीं पर, अच्छे से तैयारी नहीं कर पाए, झारखंड के संस्थान से तैयारी कीजिएगा, चाहे आप हमारे संस्थान या झारखंड में जो बेहतर संस्थान है वहाँ से तैयारी कीजिएगा, तो आपको, क्योंकि ये सारे हम लोग ये चीज़ देख रहे हैं, स्टूडेंट के बहुत सारे ऐसे मैसेज वगैरह आ रहे हैं, प्रॉब्लम्स, वो समस्या हमको बता रहे हैं, लेकिन अब क्या फ़ायदा जो समय चला गया। तो आपके साथ वो समस्या ना हो तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अपनी तैयारी कीजिए, आपका बेहतर रिजल्ट होगा। ज्वाइन करने के लिए ही जो हेल्पलाइन नंबर है इस पर कांटेक्ट कीजिए, कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। व्हाट्सअप पर अपना नाम और जो कोर्स को ज्वाइन करना है आप उसके बाद आप पेमेंट कर दीजिए, स्टार्ट हो जाइए। आप डायरेक्ट SVAROOP Learning App से भी ज्वाइन कर सकते हैं। वन टू फाइव के लिए मात्र अभी दो हज़ार और सिक्स टू एट के लिए मात्र चार हज़ार में इसमें संपूर्ण आपकी तैयारी हो जाएगी। उसी तरह झारखंड टीजीटी के लिए नाइन टेंथ के लिए भी नियुक्ति प्रक्रिया प्रारंभ हो चुकी है, तो इसके लिए भी नए बैचेज जो है प्रारंभ हो रहे हैं। इसमें ट्वेल्व हंड्रेड डिस्काउंट के साथ पेपर टू के लिए मात्र फोर थाउजेंड एट हंड्रेड और पेपर वन और टू ज्वाइन करते हैं तो उसके लिए मात्र आपका छः हज़ार तीन सौ रुपया में आपको संपूर्ण तैयारी, इसमें full mock test, classes, notes, live classes, हर एक चीज़ आपको मिलेंगी। टाइम भी आपका तीन टाइम, हम लोग ज़्यादातर जो है मॉर्निंग में और इवनिंग में क्लासेस चलाते हैं। हाँ, कुछ बैचेस अगर टाइम मिलता है तो हम लोग आफ्टरनून में भी चलाते हैं, लेकिन ज़्यादातर इवनिंग और मॉर्निंग में चलते हैं, जिससे कि सभी छात्र क्लासेस ज्वाइन कर सकें और उनको बेनिफिट मिल सके। अगर आप क्लासेस कोई मिस भी हो जाता है तो आपको सारे के सारे रिकॉर्डिंग ही मिलते हैं, अलग से डाउट सेशन ही मिलता है, ताकि आप उसका अच्छे से उपयोग कर सकें। क्लासेस में भी ज्वाइन करने के लिए वही नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर लीजिए या फिर एप्लीकेशन के माध्यम से ज्वाइन कर लीजिएगा। तो आज का सेशन हम लोग यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं आप नेक्स्ट सेशन में। Thank you everyone.